मेरा नाम Rahul Savarkar नहीं है।
वो हजार जन्म भी ले लेंगे तो वो Veer Savarkar नहीं बन सकते।
उनके ऐसे महान देशभक्त पर ये क्या टिप्पणी कर रहे हैं Rahul Gandhi?
मेरा नाम Rahul Savarkar नहीं है, मेरा नाम Rahul Gandhi है। मैं सच्चाई के लिए कभी माफी नहीं मांगूंगा, मर जाऊंगा मगर माफी नहीं मांगूंगा।
सावरकर ह्या नावामध्ये राष्ट्राभिमान आहे, स्वाभिमान आहे, अभिमान आहे आणि तो कोणालाही दूर करता येणार नाही. आम्ही जर पंडित नेहरू, महात्मा गांधींचा आदर करत असू तर इतरांनी सुद्धा वीर सावरकरांचा मान आणि सन्मान राखणं गरजेचं आहे.
महान देशभक्त Veer Savarkar पर जो उन्होंने टिप्पणी की है, जिन्होंने 25-30 साल अंग्रेजों की काल कोठरी में बिताए, अंडमान निकोबार, अंडमान की जेल में बिताए, उनके ऐसे महान देशभक्त पर ये क्या टिप्पणी कर रहे हैं Rahul Gandhi?
Rahul Gandhi ji कह रहे हैं कि मैं राहुल सावरकर नहीं हूं। Rahul Gandhi ji जान लें, वो हजार जन्म भी ले लेंगे तो वो Veer Savarkar नहीं बन सकते हैं। Veer Savarkar का मतलब होता है देशभक्त। Rahul Gandhi को देख लीजिए, वो वही जुबान बोलते हैं जो इमरान खान बोलता है।
नमस्कार, Zee News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ शिरीन। वक्त हो गया है सुबह 10 बजे की बड़ी बहस का। सावरकर पर बयानबाजी को लेकर महाराष्ट्र में शिवसेना कांग्रेस के बीच मतभेद अब उभर रहे हैं। Rahul Gandhi के बयान के बाद सीएम उद्धव ने कांग्रेस नेताओं को फोन कर नाराजगी जाहिर की है और ऐसे बयानों से बचने की नसीहत दी है। शिवसेना ने कहा है कि कांग्रेस के लिए जिस तरह गांधी नेहरू आदर्श हैं, उसी तरीके से शिवसेना के लिए सावरकर आदर्श हैं, सभी का सम्मान होना चाहिए। शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत ने कहा कि हिंदुत्व विचार के प्रति श्रद्धा को लेकर पार्टी कोई भी समझौता नहीं करेगी। वहीं Rahul Gandhi ने कल दिल्ली की रैली में कहा है कि उनका नाम Rahul Gandhi है, राहुल सावरकर नहीं, कि वो माफी मांगे। रेप इन इंडिया वाले बयान पर बीजेपी राहुल से माफी की मांग लगातार कर रही है, जिस पर पलटवार करते हुए राहुल ने सावरकर का नाम लेकर तीखा हमला किया। इसी मुद्दे पर, इसी सवाल पर आज हम बड़ी बहस करेंगे, कई बड़े सवालों के साथ। पूरा पैनल हमारे साथ है, खास मेहमान कौन कौन से मैं आपको बताऊं, लेकिन उससे पहले आज के 5 महत्वपूर्ण सवाल जो इस बहस में हम उठाएंगे उस पर नजर।
सावरकर का सम्मान वर्सेस महाराष्ट्र की सत्ता, सबसे बड़ा सवाल। सवाल यह भी कि अब सावरकर पर शिवसेना और कांग्रेस क्या आर पार की स्थिति में पहुंच गई हैं? Rahul Gandhi के इस बयान के बाद सावरकर के अपमान से क्या रीलॉन्च होंगे Rahul Gandhi? और सवाल यह भी कि शिवसेना के भगवान का राहुल कब तक अपमान करेंगे? सावरकर पर तकरार, आखिर कैसे चलेगी उद्धव सरकार? दो अलग अलग विचारधाराएं हैं और दोनों ही अब सरकार महाराष्ट्र में चला रही हैं, तो इस बात की आशंकाएं पहले भी थी। ये बड़े सवाल इस बहस में हम उठाएंगे। खास मेहमान कौन कौन से हैं मैं आपको बता देती हूँ। राजीव जेटली प्रवक्ता बीजेपी मेरे साथ जुड़ गए हैं। इसके अलावा सीपी सिंह वरिष्ठ पत्रकार मेरे साथ यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। सुनीत चोपड़ा नेता सीपीआई भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। संजीव उनियाल जी भी मेरे साथ हैं, राजनीतिक विश्लेषक, और राजनीतिक विश्लेषक चेतन सिंह भी मेरे साथ यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए। सबसे पहले राजीव जेटली जी आप ही के पास, क्योंकि इस बात की आशंका और ये सवाल लगातार बीजेपी उठाती रही महाराष्ट्र में कि साथ तो आप दोनों ने एक दूसरे का हाथ तो पकड़ लिया, लेकिन विचारधाराएं अलग हैं, तो फिर आगे कैसे जाएंगे? और शायद अब उन्हीं मतभेदों की शुरुआत हो रही है। दो बार हफ्ते में दूसरा ये मौका है जब शिवसेना और कांग्रेस की विचारधाराएं आमने सामने हैं।
बिल्कुल, देखिए, पहले शिवसेना ने, हम तो कहेंगे, सरेंडर कर दिया था। सरेंडर करने का मतलब कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत जो बातें रखी गई थी वो क्या रखी गई थी? शिवसेना की बुनियाद क्या थी? शिवसेना की बुनियाद थी हिंदुत्व, शिवसेना की बुनियाद थी देशभक्ति, शिवसेना की बुनियाद थी एक विचारधारा, जिस विचारधारा के साथ जुड़ करके बहुत लंबी, बहुत बड़ी तादाद के अंदर महाराष्ट्र के लोग आगे आए थे और उन्होंने कहा था कि हम इस विचारधारा के साथ चलना चाहते हैं। लेकिन सत्ता के लोभ में आप देखिए, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत हिंदुत्व को सेक्रीफाई करना पड़ा। जो मांगे रखती चली गई कांग्रेस, शिवसेना को माननी पड़ी। मुस्लिम आरक्षण की 5% की मांग के ऊपर देखिए शिवसेना ने कोई टिप्पणी नहीं करी। और तो और आप देखिए, Veer Savarkar, जो आपने देखा होगा चुनावों से पहले, चाहे वो शिवसेना हो चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, हम दोनों ने ही डट करके मुकाबला किया था कांग्रेस के साथ। जब कांग्रेस ने Veer Savarkar जी का अपमान किया था तो उस टाइम शिवसेना आगे आई थी। सबसे पहले शिवसेना के बयान आए थे। आज देखिए पूरी तरह से ह्यूमिलेशन जिसे कहते हैं ना, बेइज्जत करने वाली बात, पूरे देश में जो देश के देशभक्त हैं, जो महाराष्ट्र से आते हैं, उनको बेइज्जत किया जा रहा है। शिवसेना की चुप्पी, एक ट्वीट से काम चल रहा है उनका, एक ट्वीट से काम चल रहा है, उसमें भी जस्टिफाई किया जा रहा है।
नहीं, चुप्पी नहीं सर, ट्वीट और उसके बाद फोन पर भी बातचीत हुई है।
वीर सावरकर जी को नेहरू जी के समान बताया जा रहा है।
जानकारी ये भी है कि फोन पर बात होकर सीधे सीधे नसीहत दी गई है कांग्रेस को कि भाई आप अगर हम गांधी नेहरू का सम्मान करते हैं तो आप भी कम से कम हमारे नेताओं का, जिन्हें हम महापुरुष मानते हैं, उनका सम्मान कीजिए। ठीक है सर, मैं आती हूँ। चेतन सिंह जी, क्या वाकई सरेंडर की स्थिति है ये, और या फिर अभी आगे चलकर और भी विकट स्थिति हो जाएगी, क्योंकि विचारधाराओं का टकराव है सीधे सीधे?
देखिए, सरेंडर की स्थिति तो मैं आपको समझा दूं, यहाँ पर 35 सालों का ये जो भाजपा का और शिवसेना का गठबंधन था, छोटा भाई बड़ा भाई, पहले यही थे, यही गए थे, वाजपेयी साहब गए थे, बाला साहब के पास में कि हमें महाराष्ट्र के अंदर एंट्री का मौका दीजिए। बाद में देखिए सरकार साथ में चलाई और देखिए क्या हुआ, कुछ पोजीशंस के चक्कर में, कुर्सी के चक्कर में आप ये किस तरह की विचारधारा रही है।
नहीं तो अभी वहां पर क्या हुआ? अभी भी तो यही हुआ ना, कुर्सी का ही पूरा फेर था ना सर।
अब देखिए मैं बताता हूं, अब देखिए 35 साल का जो ये जो गठबंधन तोड़ के सिर्फ अपने सत्ता के लालच की वजह से बीजेपी ने इनको छोड़ा। अब देखिए यहाँ पर शिवसेना बिल्कुल स्पष्ट है, कांग्रेस, शिवसेना, एनसीपी एक लोकतांत्रिक तरीके से साथ में आए हैं। अगर आप सावरकर जी के बारे में बात करेंगे, सावरकर जी के बारे में जो कहा गया वो तो इतिहास है। देखिए जब जब चुनाव, जब जब कोई बातें होंगी तो इतिहास तो आएगा ही सामने। सावरकर नहीं, नसीहत तो बात की बात है, लेकिन पहले इतिहास है कि नहीं, पहले भी बात मान लीजिए, पहले मान लीजिए इतिहास है कि नहीं, उन्होंने माफी मांगी थी नहीं मांगी थी अंग्रेजों से, भाई लिखित में माफी मांगी थी।
नहीं, लेकिन अब नसीहत आई है, अब नसीहत आई है कि भाई हम आपके नेताओं का सम्मान करते हैं, आप करिए। तो Rahul Gandhi ने माफी नहीं मांगी क्या?
आप असही नहीं, सुनिए, अंग्रेजों की बात करी जा रही है, आंदोलन, स्वतंत्रता आंदोलन, हमारे देश का स्वतंत्रता आंदोलन पूरे विश्व में देखा जाता है।
Rahul Gandhi ने माफी कोर्ट में मांगी थी या नहीं मांगी थी? नहीं, आप कह रहे हैं, Rahul Gandhi कह रहे हैं Rahul Gandhi कह रहे हैं मैं राहुल सावरकर नहीं हूं, माफी नहीं मांगूंगा और कभी नहीं मांगूंगा।
हाँ जी, हाँ, नहीं, उन्होंने कहा सच्चाई के लिए, वो उन्होंने कहा सच्चाई के लिए, देश के भलाई के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए।
Rahul Gandhi ने माफी नहीं मांगी है क्या? तो Veer Savarkar का अपमान करके वो सच्चाई का साथ दे रहे हैं
आप ये लगाइए देश की स्थिति, आप देखिए देश की स्थिति क्या हो गई है, आप देश की स्थिति देखिए। उन्होंने बोला अर्थव्यवस्था का कितना बुरा हाल कर दिया, रोजगार का क्या हाल कर दिया, महंगाई लगा लीजिए, किसानों की स्थिति लगा लीजिए, आप एक भी पैरामीटर, उन्होंने बोला ना, मैं इन बातों के लिए, भारत बचाओ rally में महिलाओं के लिए, शिरीन जी आप भी एक महिला है, आप भी महिला है, आपको भी दुख पहुंचता होगा जब आप ऐसी महिलाओं के ऊपर अत्याचार की बातें देखती होंगी, तो आप क्यों नहीं, आप तो आप इस बात में बात करिए ना।
सर। तो ये मुद्दे होने चाहिए थे ना, भारत बचाओ रैली में ये बातें होनी चाहिए थी ना। Veer Savarkar के नाम पर ही क्यों राजनीति हो रही थी? बिल्कुल पहुंचता है सर, लेकिन एक सेकेंड, लेकिन एक सवाल भी मन में उठता है कि आखिर क्या महापुरुषों का, हमारे जो नेता हैं उनके
तो rape in India,
महापुरुष,
अपमान पर ही आप
तो rape in
आप
राजनीति करेंगे?
India, rape in India का क्या मतलब है बताइए?
देखिए ना, वो बोल तो रहे, वो आप देखिए रिटर्न डॉक्यूमेंट है, पेंशन लिया करते थे, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, इतिहास है।
रेप इन इंडिया, भारत में आइए रेप कीजिए, ये बयान, ये सोच है आपकी।
जेटली साहब, आप इतिहास तो नहीं बदल सकते ना।
नहीं, आप कह रहे हैं
सावरकर साहब, सावरकर जी ने माफी मांगी, आप इस बात से दो राय दो, इसमें तो कोई दो राय नहीं है।
अरे भैया, इंदिरा गांधी जी को समझाते ना ये बात आपको इंदिरा गांधी जी को समझानी चाहिए थी।
वो अंग्रेजों से पेंशन लेते थे, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। देखिए देखिए
या इंदिरा गांधी
माफी
आप देखिए
गलत थी, इसका
मांगना, एक सेकेंड एक
देखिए आप
मतलब इंदिरा
सेकेंड,
इंदिरा गांधी जी तक मत जाइए, कभी
गांधी गलत थी,
आप
गांधी
सोनिया गांधी जी का
यहाँ पर
आप शुरू कहां से होते हैं, पहुंच कहां
दौर आ गया है, जो सोनिया
चेतन
जाते हैं आप देखिए।
गांधी जी इतिहास
जी एक सेकेंड,
आप जाना था
लेके आई है इटली से, वही दोहराया जाएगा।
एक सेकेंड, नहीं नहीं नहीं, आप भी सर इस मुद्दे को मत घुमाइए।
जापान, पहुंच गए चीन, ये वाली बात मत चलाइए जेटली साहब यहां पर।
एक सेकेंड, राजीव जी मैं
अरे मैं नहीं कह रहा हूं,
सुनिए,
आऊंगी आपके पास।
इंदिरा गांधी जी ने
एक
मैं
Veer Savarkar जी के लिए क्या
सेकेंड
यही कहना चाह रहा हूं आपको, देखिए आप मुझे बता
कहा था बताइए? वीर सावरकर जी के लिए
सर, काउंटर का मौका मिलना
दीजिए, सावरकर जी ने माफी
इंदिरा गांधी जी ने क्या कहा
चेतन जी एक मिनट,
मांगी थी,
था बताइए?
एक सेकेंड,
सावरकर जी ने अंग्रेजों से माफी मांगी थी, नहीं मांगी थी, आप ये बताइए पहले।
Rahul Gandhi ने कोर्ट में माफी मांगी थी कि नहीं मांगी थी, आप मुझे बता दीजिए।
देखिए, अरे कोर्ट तो हमारा देश है,
तो गलती अगर होगी
ये बात इंदिरा
हमारा कोर्ट है, हमारी
तो माफी मांगी जाएगी ना
गांधी जी को नहीं पता थी क्या, जिन्होंने
संस्था है शिरीन जी, वो
सर, गलती होगी तो
उनको देशभक्त साबित किया?
हमारी संस्था है, हमारी
माफी मांगी जाएगी ना।
अरे भाई कोल्हू की तरह उनसे तेल निकलवाया गया, कोल्हू की
संस्था है, वो हमारी संस्था है, और माफी किस
सीपी सिंह जी, अच्छा
तरह।
बात के लिए मांगी थी?
पूरे गांधी परिवार ने कोल्हू
ठीक है, एक एक पहले
आप ये
नहीं देखा होगा
आंसर दे लेते हैं फिर काउंटर।
रहने दीजिए, आप देश के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं।
आज तक कहां कैसा होता है, कोल्हू नहीं पता होगा कैसा
बस एक सेकेंड,
आप जेटली साहब, आप देश के साथ खिलवाड़ कर, देश का धोखा कर रहे हैं, देश के युवाओं के साथ धोखा कर रहे हैं, देश की अर्थव्यवस्था आपने खराब कर दी, महिलाओं की आपने जो स्थिति कर दी पूरे विश्व में कहीं नहीं है।
होता है, तेल तो बहुत दूर की बात है। अरे मैं कह तो रहा हूं कितने पौंड तेल निकलवाया जाता था, आपने सिर्फ तेल खाया है,
आप ये क्या बात कर रहे हैं?
चेतन
सिर्फ तेल खाया है, तेल निकाला कैसे
आप किस मुंह से आप ये सब
जी
जाता है ये
बातें कर रही हैं?
अगर आप,
नहीं पता।
शर्म आनी चाहिए आपको जेटली साहब, आप ये कर क्या रहे हैं?
चेतन जी एक सेकेंड, एक सेकेंड, अच्छा एक सेकेंड, रुकिए रुकिए, ऐसे चिल्लाने से नहीं होगा।
आप देश आपने कहां से कहां खड़ा कर दिया, बड़ी मेहनत से देश
आपको
चेतन सिंह एक
बना है ये।
शर्म नहीं आ रही है क्या?
सेकेंड, एक सेकेंड, सीपी सिंह sir, CP Singh sir,
आपको शर्म आ रही है क्या?
गांधी परिवार में Rahul Gandhi, Rahul Gandhi का मतलब कौन बताइए,
ठीक है राजीव जी, मैं आती हूँ। सीपी सिंह सर आपका कौन?
अरे Rahul Gandhi जी को छोड़ दीजिए, सत्ता में तो आप बैठे हैं, सत्ता में बैठने के बाद आप अपनी हालत देखिए, आप देखिए क्या कर दिया।
आइडेंटिटी बताइए, एक ऐसा सिम्टम बताइए जिसमें आप ये कह सके वो इस देश के नागरिक है। ना मम्मी, ना मम्मी, ना दादा,
अरे
चेतन जी और भी
कोई
देश इतनी मेहनत
गेस्ट हैं,
तो बंदा हो जो
से बनाया, गड्ढे
एक
इस देश से आता हो, कोई
मत डालिए।
सेकेंड एक
क्या कर
एक व्यक्ति तो
सेकेंड।
दिया देश की स्थिति देखिए, कंगाल कर दिया,
हो।
ठीक है सर,
दिवालिया बना दिया।
ये ठेके पे
ठीक है
आपके सुब्रमण्यम स्वामी कह रहे
दे रखा था क्या आपने?
सर, एक
हैं
ठेके पे दे रखा है क्या देश?
सेकेंड।
1.5% भी नहीं है जीडीपी।
चेतन जी एक सेकेंड शांत रहिए।
आप देखिए पीओके के
अरे ठेके पे ले रखा है
चेतन जी
ऊपर लोगों को
क्या आपने देश?
प्लीज।
20 करोड़ लोगों से 140 करोड़ लोगों को ये
दिवालिया तो आपने बना दिया,
ठीक है चेतन जी, ठीक है
डराने
दिवालिया तो आपने बना
ठीक है
धमकाने का काम करते हैं आप।
दिया, पूरा देश
ठीक
यहाँ पर
खा गए,
है चेतन जी, ठीक
बार बार
जड़ें तक उनकी आपने
है।
हिंदू मुस्लिम
सीपी
खोखली कर दी।
पाकिस्तान, कब तक आप करेंगे ये सब?
सिंह सर, ये विचारधाराओं का मतभेद जो अब शुरू हो गया है ये अब आगे तक भी जाएगा और इसी की आशंका पहले भी थी। सावरकर एक के लिए नेता, महानेता, महान नेता, और यहां पर कांग्रेस कोई मौका नहीं छोड़ रही है। Rahul Gandhi का ये बयान क्या वाकई जरूरी था उस रैली में? भारत बचाओ रैली, बात यहां भारत की होनी थी, यहां उन मुद्दों की होनी थी जिनको उठाकर आप सरकार पर सवाल उठाते हैं, लेकिन आप सावरकर पर सवाल उठा रहे हैं।
देखिए, आज़ादी के बाद की जो हमारी राजनीति रही है, उस आज़ादी से पहले की भी, यह मूलतः थी हिंदू तोड़ो और मुस्लिम जोड़ो की राजनीति। इस हिंदू तोड़ो और मुस्लिम जोड़ो की राजनीति को टेक्नोलॉजी ने, मोबाइल, इंटरनेट, सोशल मीडिया ने हिंदू जोड़ो किसी को न छोड़ो वाली राजनीति में बदल दिया। तो जो सेकुलर पार्टियां हैं, उन सेकुलर पार्टियों का जो 70 साल की प्रैक्टिस थी, अभ्यास था, उसको पलीता लग गया। अब सावरकर हिंदू एकता, राष्ट्र एकता के प्रतीक हैं, तो उस प्रतीक को पे हमला करना, प्रतीक को खंडित करना, जो हिंदू तोड़ो मुस्लिम जोड़ो की राजनीति करने वाली पार्टी होगी उसके लिए फायदेमंद है। अगर आप थोड़ा दया करना चाहें Rahul Gandhi पे या उनके पक्ष में सोचना चाहें तो ये कह सकते हैं, डूबा वंश कबीर का उपजा पूत कमाल।
ठीक है सुनीत चोपड़ा जी, क्या फिर से Rahul Gandhi ने ये एक सेल्फ गोल कर दिया है और इस सेल्फ गोल का जो नुकसान है या फिर जो अब साइड इफेक्ट इसके देखने को मिलेंगे वो महाराष्ट्र में देखने को मिलेंगे?
नहीं तो आपको समझना होगा कि एक आदमी का जीवन जो होता है वो कहां से शुरू होता है, कहां वो खत्म होता है, उसको देखना पड़ता है। एक जीवन की लाइन में आदमी एक बहुत हीरोइक एक्टिविटी से शुरू कर सकता है और बाद में कायरता से, उसने साफ लिखा है कि मैं इस जेल की यातनाओं को सह नहीं सकता, और उसने कहा कि मुझे माफ कर दो, मैं अंग्रेज के साथ रहूंगा। और वो जो हिंदुत्व है, उसने कभी भी हिंदुत्व और हिंदू धर्म को इकट्ठा नहीं सोचा था। एसेंशियल्स ऑफ हिंदुत्व उसने 1923 में लिखी थी।
सुनीत चोपड़ा जी, एक सेकेंड, मैं सुनील चोपड़ा जी, मेरे सवाल आप समझे नहीं शायद।
और साफ कहा था कि हिंदुत्व हिंदू धर्म नहीं है।
मैं आपसे इतिहास की बात नहीं कर रही, मैं आपसे किसी आंकड़ों की बात नहीं कर रही, मैं ये कह रही हूं कि जो Rahul Gandhi ने अब ये बयान दिया है ये मुश्किल खड़ी करेगा, ये एक और सेल्फ गोल है Rahul Gandhi का। बात महाराष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में मैं पूछ रही हूं ये सवाल आपसे।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर पीडीपी और बीजेपी को कोई फर्क नहीं पड़ा
तो शिवसेना को अगर फर्क नहीं पड़ता तो ये नसीहत क्यों दी जाती फिर?
तो इनको क्या फर्क पड़ेगा? ये तो उससे तो ज्यादा करीब ही है।
सर, शिवसेना को अगर फर्क नहीं पड़ता तो फोन करके नसीहत की जरूरत क्यों पड़ती? सावरकर शिवसेना के लिए क्या है ये आप भी अच्छी तरह जानते हैं, सब जानते हैं।
फोन तो क्या है, आप अलायंस में हैं, फोन कौन सी बड़ी बात। क्या वो मिस मुफ्ती को कितनी बार फोन किया होगा मोदी ने?
सर, बात महाराष्ट्र की कर रही हूं मैं, आप कहां पहुंच रहे हैं बार बार? मैं पूछ रही हूं कि यहां दिक्कत होगी कि नहीं होगी।
कौन सी बड़ी बात है? आप ये ड्रामा क्यों बना रहे हैं? उसकी स्पीच की मुख्य चीज थी बेरोजगारी, महंगाई और लोगों की लूट।
बिल्कुल।
वो तीन चीजों पे बात करो तो मैं मानता हूं आप कोई इशू उठा रहे हैं।
बात Rahul Gandhi को भी उन्हीं पर करनी चाहिए थी ना सर। सवाल दरअसल यही था कि आप सावरकर का जिक्र कर रहे हैं, आपको जरूरत वहां पर क्यों पड़ी कि मैं सावरकर नहीं हूं?
सावरकर क्या इशू है? नहीं, उसने साफ कहा है कि मैं झूठ, अगर कोई कहे मुझे माफी मांगने को और अगर मैंने सच कहा है तो मैं सावरकर नहीं हूं कि मैं झूठ बोलूंगा।
सब जानते हैं कि Rahul Gandhi हैं, वो राहुल सावरकर नहीं है। ठीक है, संजीव उनियाल जी, संजीव उनियाल जी, ये सेल्फ गोल है Rahul Gandhi का और मौका एक बीजेपी को भी।
देखिए, कोल्लू की चर्रख पर चू जीवन की तान, मिट्टी पर उंगलियों से लिखे गान, हूं गर्दन मरोड़ पर खींचता हूं लगाकर जुआ, खाली करता हूं ब्रिटिश अकड़ का कुआं। ये शब्द राष्ट्रकवि माखनलाल चतुर्वेदी ने लिखे थे और राष्ट्रकवि बनाने का श्रेय उनको माखनलाल चतुर्वेदी को जाता है जवाहरलाल नेहरू जी का। मैं हैरान हूं, सप्तबंदी जिस व्यक्ति ने अपना जीवन पूरा बिता दिया 18 साल की बैक टू बैक काले पानी की सजा में, जो व्यक्ति 18 दिन तक इस कंट्री में लगातार एक कार्य नहीं कर सकता और हर 2 महीने के बाद फॉरेन कंट्री में भागता है, वो 18 साल की इतनी जबरदस्त तपस्या बैक टू बैक को एक मिनट में कहते हैं कि मैंने माफी नहीं मांगी। अरे तुमने तो एफिडेविट देकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के सामने करोड़ों लोगों को बेइज्जत किया था। आप सावरकर के बारे में बातें करते हैं, जिस व्यक्ति ने सप्तबंदी बो दी, क्या थी वो? वेदोबंदी, व्यासबंदी, स्पर्शबंदी, समुद्रबंदी, शुद्धिबंदी, रोटीबंदी।
बस बस उनियाल साहब, उनियाल साहब आपकी आरती हो गई। उनियाल साहब आपने अपनी आरती कर ली।
1929 में ये चोपड़ा जी को अपनी आंखें खोलनी चाहिए।
उनियाल साहब ये आरती छोड़ दीजिए, इन आरती से अब देश के बारे में सोच लीजिए, देश की स्थिति के बारे में सोच लीजिए, देख लीजिए क्या स्थिति है।
इस क्या डिस्ट्रैक्शन करके किस तरफ इस दृष्टि को ले जा रहे हैं चोपड़ा जी। और आपके दूसरे पैनलिस्ट वो जो सज्जन बैठे हैं उनको पढ़ना चाहिए।
इस तरह की आरती से कुछ भला नहीं होने वाला।
शोर मचाने से काम नहीं चलेगा, फैक्ट्स पे रहिए, फैक्ट्स कुछ और है, आप फैक्ट्स पर रहिए।
उनियाल साहब, ये आरती छोड़ दीजिए, ये अंधी भक्ति छोड़ दीजिए, ये अंधी भक्ति से कुछ नहीं मिलेगा।
आपको ये पता होना चाहिए कि जवाहरलाल महात्मा गांधी ने अपनी बुक में सावरकर जी के लिए क्या कहा, जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या कहा।
आप ये क्या कहना चाहते हैं? कल जो राहुल जी ने स्पीच दी है, अपना भाषण दिया है, बहुत ही ऐतिहासिक भाषण है और ये उन्होंने बता दिया कि देश
मैं सावरकर से
अच्छा एक
में इतने सारे
लंदन मिलने गया
सेकेंड चेतन जी, मेरा सवाल इसी से
आंदोलन जो चल रहे हैं, उस
और वो बहुत जबरदस्त
जुड़ा हुआ है। एक
आंदोलन के ऊपर
विजनरी थे, बहादुर थे, क्लेवर थे और पेट्रियाटिक थे।
सेकेंड चेतन जी, मेरा सवाल इसी से जुड़ा हुआ है। ये इसीलिए ऐतिहासिक है क्योंकि उन्होंने सावरकर से अपनी तुलना की, उन्होंने कहा कि मैं सावरकर नहीं हूं, इसीलिए आप इसको ऐतिहासिक कह रहे हैं।
देखिए, सबसे पहली बात, वो जो कल उन्होंने भाषण दिया, वो भाषण एक इतना महत्वपूर्ण भाषण है कि उन्होंने भाषण के अंदर जितने भी हमारे
बताइए ना, मैं वही पूछ रही हूं कैसे।
अरे आपके लिए था वो भाषण, डूब मरना चाहिए आप सबको उस Rahul Gandhi को जो कि फॉरेन कंट्री में घूमते रहते हैं,
जमीनी मुद्दे हैं, सारे जमीनी मुद्दों पे उन्होंने चर्चा करी। उन्होंने बताया कि देश की स्थिति सबके सामने रखी। दूसरी, उन्होंने यहां पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात
लेकिन
सावरकर से तुलना करते हो।
है, उन्होंने ये बोला जो रेप इन इंडिया का जो
लेकिन लेकिन उन्होंने, एक सेकेंड,
अरे आप कैसी बातें करते हो,
कमेंट था, उनके ऊपर उन्होंने स्पष्ट किया। देखिए, स्थिति महिलाओं की बहुत
शर्म आनी चाहिए आपको।
रेप इन इंडिया को वो कंपेयर किससे
महत्वपूर्ण
रेप इन इंडिया के शब्द यूज करते हैं।
कर रहे थे? मेक इन इंडिया, आप इस बात को भी तो समझिए, मेक इन इंडिया क्या है?
नहीं, अब देखिए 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 देखिए, बिल्कुल बिल्कुल, देखिए बिल्कुल करिए, लेकिन अब देखिए शिरीन जी, मैं तो उन महिलाओं के साथ काम करता हूं जो इससे पीड़ित हैं।
वो एक आह्वान है कि आप आइए भारत में, आप भारत में आइए, इन्वेस्ट करिए, भारत में व्यापार करिए। उसको आप रेप इन इंडिया से कैसे कंपेयर कर रहे हैं सर? खैर आज हम उस पर बात नहीं कर रहे सर, हम उस पर बात नहीं कर रहे, लेकिन ये आप कैसे, एक सेकंड, आप कह रहे हैं ना ऐतिहासिक भाषण, सर हम इस पर चर्चा करेंगे, रुकिएगा, एक मुझे ब्रेक लेना है।
मैंने तो अभी जल्दी में योगिता भयाना जी हैं, उनके साथ में जाके मैंने पूरा कैंपेन किया है।
मुझे महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने Rahul Gandhi के बयान को शर्मनाक बताया है। फडणवीस ने कहा कि Rahul Gandhi Veer Savarkar के बारे में जानते नहीं हैं, सावरकर ने 12 साल जेल में बिताए हैं, Rahul Gandhi 12 घंटे भी नहीं बिता सकते हैं।
Rahul Gandhi, इन्होंने बयान दिया है, बहुत ही शर्मनाक बयान है। सावरकर जी के बारे में शायद वो जानते नहीं है। 2 बार काले पानी की सजा होना ये भारत के इतिहास में एक ही क्रांतिकारक के साथ हुआ है, उसका नाम स्वतंत्रवीर सावरकर है। 12 साल अंडमान की काल कोठरी में स्वतंत्रवीर सावरकर जिस प्रकार के अनन्वित अत्याचारों को उन्होंने सहन किया है, शायद ही देश के इतिहास में किसी ने किया होगा। Rahul Gandhi 12 घंटे भी ऐसी काल कोठरी में रह नहीं सकते और इसलिए उनको ये बोलने का अधिकार नहीं है। केवल गांधी अपने नाम को लगा लिया, इससे कोई गांधी नहीं होता। और मुझे लगता है कि बिल्कुल ही गलत इस प्रकार का बयान है, हम इसकी निंदा करते हैं।
तो देवेंद्र फडणवीस को आप सुन रहे थे जो कह रहे थे Rahul Gandhi अगर कोशिश भी करें तो वो Veer Savarkar से अपनी तुलना नहीं कर सकते। लेकिन अब इस पूरे मामले में, जैसा कि चेतन जी आप ब्रेक से पहले कह रहे थे कि ऐतिहासिक बयान, एक सेकंड मेरा सवाल सुनिएगा, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि एक बड़ी रैली का आयोजन किया था कांग्रेस ने, लेकिन आपको नहीं लगता कि मौका गंवा दिया इस तुलना के बदौलत?
देखिए, अगर आपने रैली को कवर किया है और देखा है आपने वहां पर जाके, तो आपको पता चलेगा किस तरह से लोग अपने आप को उससे कनेक्ट महसूस कर रहे थे। सारे मुद्दे अभी आपने ही बताया, 3 रुपए दूध के रेट बढ़ गए, 2 रुपए बढ़ गए। आप ये लगाइए हमारा देश जा कहाँ रहा है, अर्थव्यवस्था देखिए, लोगों की स्थिति देखिए, लोग भूखे मर रहे हैं। हमारे देश की ये स्थिति होती जा रही है, नौकरियां नहीं है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कह रही है 1 करोड़ 50 लाख लोग हर साल लगी लगाई नौकरियां जा रही हैं।
तो इसीलिए सावरकर का अपमान करना पड़ा।
अब उन्होंने देखिए, सावरकर तो उन्होंने एक छोटी सी बात कही थी कि मैं माफी नहीं मांगूंगा, महिलाओं के सम्मान मेरे लिए सबसे सर्वोपरि है।
सर छोटा व्यक्तित्व नहीं है ना, बात छोटी हो सकती है लेकिन व्यक्तित्व बड़ा है, आप इस बात को समझिए ना।
सुनिए, वक्त, अब देखिए, इतिहास को कोई नहीं बदल सकता। इतिहास हमें बताता है, दर्शाता है कि सावरकर जी ने माफी मांगी। अब उन्होंने हमारे आजादी के आंदोलन में लिख के दिया कि मैं उसमें भागीदारी नहीं अदा करूंगा। और यहां पर देखिए अभी हम क्या कर रहे हैं, देखिए महाराष्ट्र जल रहा है, आप उसी महाराष्ट्र के ऊपर बात करिए ना।
मैं ठीक है राजीव जेटली जी से जवाब ले लेती हूँ। ठीक है सर,
CAB नागरिकता संशोधन कानून जो बनाया गया है उसके ऊपर,
ठीक है, एक सेकंड, आपने सवाल किया ना, राजीव जेटली जी से मैं जवाब ले लूं फिर आपके पास आऊंगी। राजीव जेटली जी
अब देखिए टॉपिक क्या और कहां जा रहे हैं।
अरे जनाब टॉपिक तो सारा ही सारा है।
एक सेकंड ना, चेतन जी सुन लीजिए ना पहले,
जेटली साहब टॉपिक तो महाराष्ट्र की बात कर रहे हैं, क्या महाराष्ट्र की स्थिति आपको नजर नहीं
देखिए मैं
सुन लीजिए ना, वो
आती?
एक बात,
बताएंगे।
नागरिकता संशोधन कानून में जो स्थिति हो चुकी है वहां पर महाराष्ट्र
मैं तो बोला ही नहीं अभी, मैं तो अभी बोला
अच्छा चेतन एक
की, वो नजर
ही नहीं,
एक करके
नहीं आ रही आपको?
मैं तो बोला ही नहीं
ना, चेतन एक सेकंड,
असम नजर नहीं आ रहा?
अभी।
क्या इन सब चीजों से अर्थव्यवस्था पर असर नहीं पड़ेगा?
अरे भाई मैं तो बोला ही नहीं अभी, मुझे बोलने दीजिए।
देश की सुरक्षा पर असर नहीं पड़ेगा? CAB के ऊपर ये सबसे बड़ा वोट बैंक बनाया जा रहा है, इस पे भी बनाया जाएगा।
आप पूछ लिया ना आपने सवाल, जवाब तो सुनिए, अब जवाब सुनिए।
मैं जवाब देने देंगे मुझे? ये कोई तरीका है क्या? ये कोई तरीका है क्या?
राजीव जेटली जी बोलिए अब आप।
देखिए मैं थोड़ी दो तीन बातें याद दिलाना, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए Rahul Gandhi जी के ऊपर चर्चा करना मुझे लगता है कि वक्त को खराब करने वाली बात है, क्योंकि Veer Savarkar जी उस वक्त पे थे जिस वक्त पे नेहरू जी थे। अब ये इनसे पूछिए जरा, नेहरू जी बरिस्टर थे, Veer Savarkar जी बरिस्टर होके भी बरिस्टर की उपाधि क्यों नहीं ले पाए? पूछिए रहा इनसे क्यों नहीं ले पाए? क्योंकि नेहरू जी ने किंगडम ऑफ यूनाइटेड किंगडम के महाराजा की शपथ ली थी, वहां शपथ लेनी पड़ती है। Veer Savarkar जी ने कहा मैं शपथ नहीं लूंगा अंग्रेजों की, इसलिए उनको बैरिस्टर की उपाधि नहीं मिली थी। नेहरू जी तो बहुत पीछे पड़े रहे उनके, गांधी जी के हत्या के इल्जाम में भी उनको अंदर डाला और बाद में न्यायालय ने उनको बरी किया। लेकिन इशू यहां पर यह नहीं है, इशू यहां पर यह है, इनको हमें कांग्रेस से तो चर्चा ही नहीं करनी। देखिए जवाबदेही किसकी बनती है? जवाबदेही बनती है शिवसेना की, जवाबदेही बनती है। आज ये बता रहे हैं कि बयान को उन्होंने बोला वापस ले लीजिए, ये इनका बयान नहीं है, ये इनका विचार है। आप बयान तो वापस ले सकते हैं, विचार कैसे वापस ले लेंगे? जो विचार कहता है, जिन्होंने Veer Savarkar जी को डरपोक बताया, वीर
सवाल दरअसल यही है कि आखिर दो अलग विचारधाराएं हैं ये, और दोनों एक साथ आगे आप कैसे
नहीं
सावरकर जी को देश के खिलाफ बताया, ये बयान है क्या?
बढ़ेंगी? एक हफ्ते के भीतर दूसरा मतभेद है ये। एक
ये विचार
शिरीन जी
सेकंड, और भी
है
देखिए
गेस्ट है ना चेतन, जल्दी से एक लाइन में
इस
शिरीन जी, बस एक छोटी सी बात कहना चाहता हूँ।
हाँ फटाफट।
35 साल का जो गठबंधन तोड़ा गया है और जो इनको हजम नहीं हो पा रहा है। अब देखिए आखिरी समय में जो 80 घंटे की सरकार बनी थी उसका भी अभी तो पता चलेगा कि क्या वो 80 घंटे में जो देवेंद्र
अरे भाई आपसे तो
इसलिए सावरकर की उपाधि दे रहे हैं।
फडणवीस बने गए थे। अब ये लगाइए,
चर्चा ही नहीं हो रही, जवाब तो उनको देना है जो
नहीं, मैं एक सेकंड,
महाराष्ट्र की चर्चा तो कर रहे हैं,
Veer
उनका
शिवसेना के
Savarkar जी के लिए लड़ाई
गठबंधन खत्म हो
ऊपर चर्चा तो कर रहे हैं।
लड़ रहे थे,
आप ये लगाइए,
गया चेतन, उनका
भारत रत्न के लिए
आपने जो
गठबंधन खत्म हो
लड़ाई लड़ रहे थे, उनको जवाब
महाराष्ट्र के साथ में
गया, अब
देना है।
और राष्ट्रीय दलों
बात आप लोगों की हो
आपने तो अपना
के साथ
रही है, आप
काम कर लिया,
में अभी आपको मिल जाएगा, अभी
लोगों की बात हो रही है। अब इस
कांग्रेस की तो
झारखंड में मिलेगा, अभी
बात को आप समझिए चेतन,
जीत हुई, कांग्रेस की
बाकी सभी चुनाव में सभी
एक सेकंड,
तो जीत हुई।
क्षेत्रीय दल को आपने
बात अब आप लोगों की
कांग्रेस ने तो कह
एक संदेश
हो रही है। और अगर
दिया हमें
दे दिया है।
ऐसा नहीं होता, अगर ऐतराज नहीं होता तो ये नसीहत नहीं आती, कहना नहीं पड़ता
मुस्लिम आरक्षण चाहिए, कांग्रेस ने तो उनसे कहलवा दिया कि आप हिंदुत्व का एजेंडा छोड़ देंगे।
साथी
संजय राउत को कि हम
कांग्रेस
दल है, बात
आपके
नहीं हारी कहीं पे भी,
करेंगे, साथी दल है, आपस में
नेताओं का सम्मान करते
कांग्रेस तो जीती है, मैं बोल
बात करेंगे।
हैं, आप हमेशा
रहा हूं।
उन्होंने जो बोला, उन्होंने मैसेज दिया, फोन पे बात करी, साथी दल आपस में बात करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हमारा करिए। मैं वही कह रही हूं। ठीक है
यहां पर जो मुद्दे की बात है, बात करने की बात है कि देश को क्यों भटका रहे हैं, देश को क्यों गलत दिशा में लेके जा रहे हैं, देश की
ठीक है ठीक है। सीपी सिंह जी,
अरे भाई मुद्दे की बात ही यही है, मुद्दे की बात ही यही है।
सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। सीएबी देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करेगी। और
मैं तो कह ही रहा
सीएबी पे
आप जो
हूं, ये क्यों शोर मचा रहे हैं?
चर्चा नहीं हो रही है,
अरे भाई आप क्यों शोर मचा रहे हैं?
उन्होंने भारत बचाओ रैली में एक
नागरिकता
कांग्रेस आप तो
सावरकर के ऊपर एक छोटा सा बोला
संशोधन एक्ट पे चर्चा नहीं हो रही है।
आपकी तो जीत
मैं आपको क्लियर
था और बाकी देश के
हुई, आपने तो मुस्लिम
कर दूं यहाँ पे
पूरे
आरक्षण लागू करवाने की
चेतन, आप
धरातल मुद्दों पे ऊपर चर्चा करी
प्रक्रिया शुरू कर दी
इसको दूसरी
थी।
शिवसेना से।
तरफ मत ले जाइए, और भी गेस्ट मेरे पास है।
आप तो आपकी जीत हुई, आप क्यों रो रहे हैं?
सीपी सिंह जी, सावरकर जैसे नेता को सियासत का हिस्सा बनाकर अब हम उस पर चर्चा कर रहे हैं, ये किस दिशा में जा रहा है सर, क्या सही है?
आप क्यों रो रहे हैं? आपने वीर सावरकर जी को गाली दी, शिवसेना सुन रही है। आपने वीर सावरकर जी को कहा, शिवसेना सुनती चली गई।
देखिए, कोई भी पार्टी
आपने मुस्लिम आरक्षण की बात करी, शिवसेना सुन रही है उसको।
राजीव जेटली जी ठीक है, आती हूं मैं आपके पास। सीपी सिंह को सुनिए अब।
कोई भी पार्टी हो, हमारा दायित्व तो है कि हम अपने नायकों की छवि को खंडित न करें। जो मानदंड हम सावरकर पे लगाते हैं, वह मानदंड अगर हम गांधी, नेहरू और अपने दूसरे बड़े नेताओं पे लगाएं तो आपको जानकर आश्चर्य होगा कि गांधी, नेहरू समेत हमारे 90% से ज्यादा नेता गद्दार हो जाएंगे। क्या हम अपने नायकों को गद्दार कहना चाहते हैं?
देखिए, गांधी जी के बारे में बोला जा रहा है, इस देश में बस यही रह गया था सुनने को, गांधी जी के
क्या हम अपनी छवि को गद्दार कहना चाहते हैं?
नहीं सर,
बारे में।
ऐसा हम नहीं कर सकते।
अरे कम से कम गांधी जी को तो बख्श दीजिए,
आप हम पर सवाल
खुद
पूरा विश्व गांधी करता है, गांधी
उठाइए, हम उन पर बात इसकी नहीं हो रही है सर, मैं
मुझे अपनी बात कहने
करता है, और आप गांधी
ये कह रही हूं।
दीजिए।
जी के बारे में गद्दार कहना चाहते हैं।
एक एक करके ना,
सीपी सिंह
आखिर जिस
एक एक
साहब नहीं,
गांधी ने प्रथम विश्व युद्ध में अंग्रेजों की मदद की और उनको
अंग्रेजों की मदद करी। आप कहां
सर, एक सेकेंड।
कैसर हिंद की
सीपी सिंह साहब,
सीपी सिंह जी, सीपी सिंह जी, सीपी
उपाधि मिली, वही गांधी।
सीपी सिंह कहां कहां से खोदते हैं?
सिंह जी, मेरा सवाल ही नहीं था सर, सवाल ये नहीं था।
गांधी जी को बख्श दीजिए आपसे।
सवाल ये था कि क्या हम सावरकर जैसे नेता या हम किसी भी, आप गांधी जी की बात कर रहे हैं, आप महात्मा गांधी की बात कर रहे हैं, इन लोगों पर चर्चा करके अब सियासत का हिस्सा क्या यही बातें रहेंगी? मेरा सवाल ये था सर, जल्दी से खत्म कीजिएगा।
देखिए, मुझे सिर्फ यहां यह बात करनी है कि राजनीति बिल्कुल करें, राजनीति है, लोकतंत्र है, तभी तो हम इतनी अच्छी राजनीति कर पाते हैं, उसमें दिक्कत नहीं है। दिक्कत यहां है कि अपनी राजनीति को इतना न गिराएं कि आप अपने देश की आत्मा को ही खंडित कर लें। राजनीति जरूर करें, बिना राजनीति के लोकतंत्र नहीं चल सकता। कोई हम पाकिस्तान नहीं है, कोई हम चीन नहीं है, हम कोई तानाशाही नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए
ठीक है संजीव उनियाल, एक
इसलिए राजनीति जरूरी है,
जिस तरह से संविधान के ऊपर
सेकेंड, चेतन चेतन एक सेकेंड, संजीव उनियाल जी मेरे साथ।
लेकिन इस राजनीति में हम अपने नायकों को न घसीटे, नायकों को खंडित न करें। सब नायक व्यक्ति थे, सबों में कोई ना कोई कमी थी।
भाई जो इतिहास है, इतिहास ही सामने आ रहा है।
और यहां पे सावरकर ने जो किया वह माफीनामा नहीं था, वह रणनीतिक सुलहनामा था।
ठीक है ठीक है, ये बहुत बड़ा
वैसे ही जैसे कृष्ण,
अच्छा, पेंशन क्या थी,
फर्क और इस फर्क को समझना बहुत जरूरी है।
जैसे
पेंशन क्या थी,
नहीं ठीक
मुझे कहने तो दीजिए,
बिल्कुल नहीं, झूठ
है संजीव उनियाल जी, एक
मुझे कहने तो दीजिए,
पेंशन, अरे पेंशन के ऊपर बता दीजिए।
सेकेंड,
जैसे लेनिन ने 2 steps backward 1 step forward कहा था,
झूठ बोल रहे हो।
ठीक है संजीव उनियाल जी, सर मैं आती हूँ।
जैसे कृष्ण मथुरा छोड़ के द्वारका चले गए थे, जैसे मोहम्मद ने हुदैबिया की संधि की थी।
ठीक है सर, सर ऐसे बहुत एग्जाम्पल है सर, बात करेंगे ना तो यहाँ वक्त कम पड़ जाएगा, बहुत एग्जाम्पल है।
हमारे जीवन में सब कुछ भरे पड़ेंगे।
संजीव उनियाल जी, ये कंपैरिजन और अब
लोगों ने
द्वारका नहीं कहते रतिनागिरी के।
सावरकर के नाम पर सियासत करना कांग्रेस के लिए भारी पड़ने वाला है क्या महाराष्ट्र में? मैं सीधे सीधे महाराष्ट्र की बात कर रही हूं, तो जवाब भी उसी पे दीजिएगा सर।
वास्तव में Rahul Gandhi जी जब भी आएंगे, Rahul Gandhi जी जब भी आएंगे मंच पर, जब भी आएंगे समाज के सामने, फॉरेन कंट्री छोड़ के जो बीच बीच में भाग के चले जाते हैं, क्योंकि उनको विरासत में उनके नाना, ग्रैंड नाना, नानी, माताजी, ये सब विरासत में उनको मिली हुई राजनीति। तो आप जबरदस्ती अगर किसी बच्चे को मूर्खो अपि शोभते तावत यावत किंचित ना भाषते, चाणक्य कहता है मूर्ख आदमी जब तक अच्छा लगता है जब तक बोले ना,
अरे संजीव जी मुद्दे पे रहिए ना, आप व्यक्तिगत क्यों हो रहे हैं?
संजीव जी आप बात को फिर से मत घुमाइए, मैं
the moment he utters any word
व्यक्तिगत से क्या मिल
महाराष्ट्र की बात।
तो पता लगता है मूर्ख है।
जाएगा? आप
चेतन एक मिनट,
तो इसीलिए
व्यक्तिगत मत होइए संजीव जी,
एक सेकंड चेतन,
इनका यहां पर रहना, मुझे लगता है जब तक कुछ इलेक्शन चल रहे हो
आप चर्चे पे रहिए, मुद्दे पे रहिए, मुद्दे पे रह के बात करिए।
एक सेकंड,
तो
कुछ ऐसी बात करके आप
रुकिए।
एक स्कूल ऑफ थॉट को फायदा होता है इनके
एयर
सुबोध
मंच पर रहने से,
टाइम बेकार कर रहे हैं यहाँ पर, आप
उनियाल जी,
तो इनको मंच पर रहना चाहिए,
लोगों का समय बर्बाद कर रहे हैं इस तरह की बातें
माफ
जिससे कि
करके।
कीजिएगा, संजीव उनियाल जी, संजीव उनियाल जी, महाराष्ट्र में आगे दिक्कतें आएंगी, मैं इस पर बात कर रही थी, इस पर एक जल्दी से जवाब दीजिए फिर आगे जाऊंगी।
ये कभी रेप इन इंडिया कितनी खतरनाक बातें करते हैं, कभी खतरनाक बातें सावरकर की जी के लिए करते हैं। मुझसे पूछा आपने?
जी
हाँ, मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं, महाराष्ट्र में जो कॉम्प्रोमाइज की सरकार एक बार आई शिवसेना की, आज उनको महसूस हो रहा है जो 15 दिन या 20 दिन पहले एक हिंदू निष्ठ लोग कहा करते थे, जिस पर कि Veer Savarkar, छत्रपति शिवाजी, Veer Savarkar और उसके नाम नीचे मैं बाल ठाकरे जी को लेता हूं।
एक सावरकर का नाम लेने से महसूस हो गया।
क्या बाल ठाकरे की पार्टी इस तरह की पार्टी Rahul Gandhi के विचारों के साथ खड़ी रह सकती है? बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है, उनके मुंह पे तमाचा है।
ठीक है, ठीक है। सुनीत चोपड़ा जी, कांग्रेस का साथ गले की फांस बन सकता है शिवसेना के लिए, जो ये आशंका थी, जो ये प्रश्न था, वो प्रश्न फिर से उठ रहा है।
जिस परिवार में बाल ठाकरे जैसे शेर ने जन्म लिया था, आज इस तरह के गीदड़ इनके साथ।
ये अपनी स्तुति बंद करें तो फिर मैं आपको जवाब दूं ना।
ठीक है, आप बोलिए, वो शांत हो गए सुनीत चोपड़ा जी, बोलिए आप।
हाँ, क्या आपने पूछा? आपकी तो आवाज ही नहीं आई।
सर, कांग्रेस गले की फांस बनेगी शिवसेना के लिए, बीजेपी स्टार्टिंग से ये बात कहती रही और वो जाहिर भी हो रही है, सावरकर का इस्तेमाल करके फंस तो गई है कहीं ना कहीं।
जब बीजेपी देश के गले की फांस बन चुकी है, कश्मीर, असम, ये सब को लेके, तमिलनाडु को लेके, तो आप मुझे बताओ, इस देश में बचाने के अलावा लोगों को कोई और रास्ता है?
सर, महाराष्ट्र का सवाल पूछ रही हूं, महाराष्ट्र पे तो जवाब दीजिए पहले। सर, महाराष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में सवाल पूछ रही थी मैं, आप उसका तो एक लाइन का जवाब दे दीजिए कम से कम।
इसीलिए देश बचाओ हुआ।
चलिए, मुझे लगता है सर आप उस बारे में बात ही नहीं करना चाहते।
महाराष्ट्र क्या है, पूरा देश सत्यानाश कर रहे हैं।
हाँ चेतन, ठीक है, ठीक है।
यहां तो असम और त्रिपुरा से लेके
देखिए
अरे सर, सबका जिक्र करेंगे, महाराष्ट्र की बात नहीं करेंगे।
कश्मीर तक और तमिलनाडु तक हुआ है ये सब ड्रामा।
देखिए देखिए देखिए, हमें एक भी कोई भी एक सेक्टर उठा के देख लीजिए, हर सेक्टर की स्थिति बहुत खराब है। नौकरियों की जितनी बड़ी समस्या हमारे देश में है, जो बहुत दिनों दिन बढ़ती जा रही है, बहुत ज्यादा ये स्थिति खराब है। हवा की स्थिति देख लीजिए, दिल्ली की नहीं पूरे पूरे नॉर्थ इंडिया का।
तो भैया टॉपिक तो देख लो चेतन जी, आज टॉपिक क्या है?
पानी की स्थिति देख लीजिए हर जगह, अर्थव्यवस्था देख लीजिए हर जगह।
चेतन, आप सब पर बात करिए, किसी
आप तो
कल भारत बचाओ
पर मनाही नहीं है, आप
विवक्ता हो,
रैली में हर मुद्दे पे एक एक करके, एक के बाद एक इन सब के ऊपर चर्चा करी गई और Rahul Gandhi जी ने जो बोला बहुत ही बहुत अच्छे तरीके से, उम्दा तरीके से उन्होंने बात करके बोला गया।
बात करिए सर, ये तमाम बातें हैं जो राजनीति का विषय है, सब पर चर्चा करिए सर, सब पर बात करिए, कोई दिक्कत नहीं है। सवाल इसलिए था कि सावरकर का सहारा क्यों लेना पड़ता है बार बार?
सिंगल डिजिट में आई हो वो, एक भी टाइम ऐसा
सावरकर जी का सहारा जब माफी के।
सावरकर का हिस्सा आखिर क्यों सियासत का लगातार बनाना पड़ता है कांग्रेस को?
बताइए।
ये मजबूरी है क्या, या फिर बार बार आदत हो गई है कि सावरकर के बिना राजनीति नहीं हो पाएगी कांग्रेस की और उसका नाम का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा? सवाल मेरा ये था। बहरहाल वक्त इतना ही था, आप सभी शामिल हुए इस चर्चा में, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। फिलहाल इतना ही।